Hello guys, welcome to IFAS. So I hope you are all good and your preparation going on very well. तो यहाँ पे हम लेक्चर नंबर 4 यानी कि पार्ट 4 के साथ आए हैं। तो आज चौथा टॉपिक यानी कि हम आज करने वाले हैं नंबर सिस्टम। तो मुझे उम्मीद करता हूँ कि नंबर सिस्टम में अभी तक आपको कमांड आ गई होगी और किस तरह के क्वेश्चंस प्रीवियस में आए हैं ये आपने देख लिया होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Power Dose के साथ। इसमें कुछ ही हम बहुत ही सिलेक्टिव, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ही डिस्कस करेंगे इन Power Dose सीरीज के अंदर। सो नंबर सिस्टम जिसमें आज हम बात करेंगे <laughs> सबसे पहले एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी के ऊपर और एक ऐसा सवाल जो आ चुका है उसके ऊपर। ठीक है, तो एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं पहले ये जान लेते हैं। We are talking about the exponential properties. अब देखो एक्सपोनेंट्स क्या होते हैं सबसे पहले ये जान लीजिए। देखो एक्सपोनेंट्स का बेसिकली क्या मतलब है, जैसे कि एक्सपोनेंट, जैसे कि देखो जिसमें पावर्स होती है, एक्सपोनेंट्स का मतलब किससे होता है, पावर से होता है। जैसे x raise to the power n, x की पावर n है, तो सच टाइप ऑफ फंक्शंस और टर्म्स are called exponents. जैसे कि 2 to the power 5, this is exponential term. ठीक है, अब क्या प्रॉपर्टीज होती हैं एक्सपोनेंट्स की वो पहले बात कर लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल देखो, अगर मैं कहता हूं भाई 2 to the power 2 क्या होता है, तो आप बहुत आसानी से बोल दोगे this will be 4। बहुत आसान सी बात मैंने पूछी। मैं आपसे कहता हूं बताइए 2 to the power 2 whole power 2, यानी कि 2 की पावर 2 है और ब्रैकेट लगा। बहुत बारीकी से समझना, ब्रैकेट लगा है उसका होल पावर 2 है। जब भी ऐसा होता है पावर के ऊपर पावर है और ब्रैकेट लगा है, होल पावर में है, तो पावर इंटू पावर यानी कि पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाती है। Then we can write it as 2 into 2, यानी कि पावर के ऊपर पावर होता है, ब्रैकेट लगा होता है, then we will multiply both the terms, then we will get 2 to the power 4। Simple. Now अगर मैं कहता हूं चलिए बताइए 2 की पावर 2 और उसकी होल पावर 3, तो आप बहुत आसानी से आप बोल दोगे कि भाई 2 इंटू 3 हो जाएगा, यानी कि this will be 2 to the power 6। ठीक है, अब मैं आपसे कहूंगा बताइए 2 की पावर 2 और उसकी पावर 3। अब आप बोलोगे दोनों टर्म एक जैसे ही तो हैं, 2 की पावर 2 की पावर 3 है, यहाँ पे 2 की पावर 2 की पावर 3 है, लेकिन आप गलत हो, दोनों टर्म सेम नहीं है। अगर आप ये सोच रहे हो दोनों टर्म सेम है, then you are wrong. Why? यहाँ पे होल पावर है, ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है, तो इग्नोरेंस की वजह से हम सोचते नहीं हैं, बस पावर के ऊपर पावर देके मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये चीज़ बिल्कुल यहाँ पे ध्यान देना है, पावर के ऊपर पावर मल्टीप्लाई बेशक होगी, लेकिन ब्रैकेट होना चाहिए, होल पावर होनी चाहिए तब। Now power के ऊपर पावर है, उसकी भी पावर है, यानी कि इस तरह के टर्म्स को हम सॉल्व करेंगे सबसे ऊपर से, यानी कि टॉप से। हम 2 की पावर 3 को सोचेंगे क्या होता है, what is 2 की पावर 3। 2 की पावर 3 का बेसिकली मतलब क्या है, 2 इंटू 2 इंटू 2, यानी कि 2 को कितनी बार लिखना है, 3 बार लिखना है मल्टीप्लाई में। So this will be 2 into 2 4, 4 into 2 8, यानी कि this will be 2 to the power 8। यहाँ पे क्या आ रहा था, 2 की पावर 6, तो 2 की पावर 2 उसकी होल पावर 3 और 2 की पावर 2 की पावर 3, दोनों में डिफरेंस है। तो this will be 2 to the power 8 and this will be 2 to the power 6। Simple. तो I hope आपको ये बेसिक सा डिफरेंस समझ में आ गया होगा। एक सवाल देखो, पिछले कुछ सालों में एक आया था, पूछा था बताइए 2 की पावर 2 की पावर 2 की पावर 2, इसकी इक्विवेलेंट क्या वैल्यू होगी। ऑप्शन में दे रखा था 2 की पावर 16, 2 की पावर 8, 2 की पावर अलग अलग दे रखी थी 64, 2 की पावर 32, इस तरह से चार ऑप्शन दे रखे थे। अगर आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट है मल्टीप्लाई वाला, तो आप कहते हैं भाई 2 की पावर ये हो जाएगा 2 की पावर 8, मल्टीप्लाई कर देते पावर को तीनों को, तो आप कहते 2 की पावर 8, जो कि एक गलत हो जाता। लेकिन अगर आप सही से सोचोगे तो ऊपर से सॉल्व करोगे 2 की पावर 2 से, इस 2 की पावर 2 को ऐसे ही लिखोगे और इसको सॉल्व करोगे 2 की power 2, this will be 4। Again just a second, दिख रहा है? <coughs> अगेन 2 की पावर 4, इसको आप लिखोगे 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2, यानी कि 4 बार। So this will be 2 to the power 16, 2 की पावर 16 हो जाता है ये। Is it clear? This is a basic difference, बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस है इससे, लेकिन आपका क्वेश्चन सही और गलत हो सकता है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे मैं बात करता हूँ अब कुछ क्वेश्चन के बारे में। ठीक है, क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि एक सवाल आया था 2019 का ये सवाल है, कह रहा है which of the following is the largest, इन चारों में से लार्जेस्ट टर्म कौन सा है, which of the four term are the largest, 2 to the power 50, 3 to the power 40, 4 to the power 30, 5 to the power 20। जब भी लार्जेस्ट पूछेगा तो दो तरीके हैं, या तो बेस टर्म्स को सेम बना लो, these are called base term, जैसे कि x की पावर n है, x को बोलूंगा मैं बेस, ये बेस टर्म है, और n है मेरा पावर, यानी कि बेस की पावर। ठीक है, अब दोनों में से किसी एक को सेम बना लूं चारों टर्म्स में से, और फिर मैं देखूंगा जिसका पावर सबसे बड़ा है वही मेरा सबसे लार्जेस्ट होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे मैं इनकी पावर्स को सेम बना लेता हूँ। पावर सेम बनाने पे जिसका बेस सबसे बड़ा होगा that will be the largest. For example जैसे कि 2 की पावर 50 है, मैं सभी की पावर को पावर 10 बना देता हूँ, सबकी पावर्स को मैं 10 बना देता हूँ क्योंकि सब 10 के मल्टीपल्स हैं, 50 भी, 40 भी, 30 भी और 20 भी। क्या मैं 2 की पावर 50 को ऐसे लिख सकता हूँ, 2 की पावर 5 इंटू 10, हाँ या ना, यस और नो? Now 2 की पावर 5 इंटू 10 हो जाएगा ये 50, और 2 की पावर 5 उसकी होल पावर 10। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? देखो पावर के ऊपर पावर होती है तो मल्टीप्लाई होती है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि नहीं? प्रॉपर्टी का यूज मैंने भी बताया था पीछे, 2 की पावर 5 उसकी होल पावर 10 है, जब भी होल पावर होती है तो मल्टीप्लाई हो जाती है पावर, लाइक that. अब मैं 2 की पावर 5 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 2 की पावर 5 क्या होता है, 2 इंटू 2 इंटू 2 5 बार, यानी कि this will be 64 to the power 10। यही तो बात है, 4 8 16 32, sorry this will be 32। Clear? Similarly 3 to the power 40 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, 3 की पावर 4 इंटू 10 और 3 की पावर 4 उसकी होल पावर 10। तो 3 की पावर 4 का मतलब 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 यानी कि 81 टू the power 10। देखो सभी के मैं पावर्स को सेम बना रहा हूँ, सबकी पावर अगर मैंने सेम बना ली तो जिसका बेस सबसे बड़ा होगा वही लार्जेस्ट होगा। वैसे ही 4 की पावर 30, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, 4 की पावर 3 की होल पावर 10 यानी कि 64 to the power 10, yes और no? 5 to the power 20 we can write it as 5 to the power 2 उसकी होल पावर 10 यानी कि this will be 25, right? Just a second, ठीक है। तो यानी कि 5 to the power 2 to the power 10 का मतलब क्या है, 5 की पावर 2 की पावर 10 यानी कि 25 टू the power 10। अब आपको साफ साफ दिख रहा है भाई सबकी पावर 10 हो चुकी है, तो बेस सबसे बड़ा किसका, बेस सबसे बड़ा है 81 यानी कि 3 टू the power 40 यानी कि option number 2 will be the right answer. Is it clear? बताइए फटाफट से, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। ऐसा सवाल आ सकता है, बताइए लार्जेस्ट कौन सा है। तो ये एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टीज का आप यूज करते हुए क्वेश्चन को बहुत आसानी से कर सकते हो। और एक क्वेश्चन जरूर आएगा एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टीज के ऊपर, या आप लिख के ले लें। ऐसे 2 की पावर ए 5 की power b is equal to, ऐसा सवाल आ चुका है, is equal to some term कुछ दे रखी है, आपको बताना है भाई, बताइए ए प्लस बी का वैल्यू क्या होगा, what will be the value of A plus B.
ठीक है ना। अब हम बात करेंगे how to find the unit digit of the given exponential term. नहीं, एक एक्सपोनेंशियल टर्म आपको दे रखा है, उसका जो यूनिट डिजिट है यानी कि लास्ट डिजिट है वो आपको बताना है। फॉर एग्जाम्पल 2 की पावर 4 है, 2 की पावर 4 क्या होता है? 16। तो ये जो 6 है इसको बोला जाता है लास्ट डिजिट। क्या यही तो लास्ट डिजिट है, this is the last digit. और क्या बोला जाता है इसको? Unit digit. Unit digit. किसी भी एक्सपोनेंशियल टर्म का अगर आपको लास्ट डिजिट या यूनिट डिजिट निकालना है तो कैसे आप इसको <coughs> निकाल सकते हो वो आपको पता होना चाहिए। देखो जैसे फॉर एग्जांपल उसके लिए आपको कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ है साइक्लिसिटी। इसके बारे में मैंने बहुत बार आपको बताया है ऑलरेडी, लेकिन मैं फिर से एक बार शॉर्ट में बता दूंगा। साइक्लिसिटी और पावर साइकिल, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि what is cyclicity and what is power cycle. अब देखो जैसे कि साइक्लिसिटी के बारे में बात करूं तो मैं बात करता हूं नंबर 3 के बारे में। जैसे कि 3 की पावर 1, 3 की पावर 2, 3 की पावर 3, 3 की पावर 4 एंड 3 की पावर 5, ऐसे टर्म ले लेता हूं मैं। तो this will be 3, this will be 9, 27, 81, 243, एक टर्म और ले लेते हैं 6, तो this will be 729। ठीक है, मैंने 3 की पावर को इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिया है 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके। तो what will be the last digit? Last digit क्या हो जाएगा भाई? The last digit will be 3, here the last digit will be 9, here the last digit will be 7, here it will be 1, here it will be 3, here it will be 9। ठीक है, these are all the last digit. Just second, okay, these are all last digit. तो एक बात यहाँ पे आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि एक पर्टिकुलर टाइम के बाद या एक पर्टिकुलर नंबर के बाद ये साइकिल फिर से बार बार रिपीट करती है लास्ट डिजिट की। जैसे कि इसका लास्ट डिजिट 3971 है, तो ये 3971 है, ये बार बार ऐसे ही रिपीट करता रहेगा एक साइकिल के अंदर, यानी कि हर चौथा नंबर फिर से 3 आएगा, हर चौथा नंबर फिर से 9 आएगा, हर चौथा नंबर फिर से 7 आएगा और फिर से 1 आएगा। यानी कि ये चीज़ बार बार क्या करेगी, ये टर्म बार बार हमारी रिपीट करेगी 3 9 7 1 3 9 7 1। ये जो चार चार नंबर की जो सेट हैं किसके लिए हैं? ये 3 के लिए, 3 की पावर के लिए हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? They are called power cycle. जैसे कि नंबर 3 है, 3 के लिए हमने चेक किया तो इसकी जो साइक्लिसिटी है वो क्या है? 4 है। साइक्लिसिटी 4 का मतलब है कि हर चौथे नंबर के बाद वही टर्म क्या करेगा, रिपीट करेगा। That's why the cyclicity of 3 is 4।
And <coughs> the power cycle is 3971, यानी कि वो जो यूनिट डिजिट के जो लास्ट डिजिट हैं उनका जो साइकिल है वो क्या है, 3 9 7 1। ये 3 9 7 1 बार बार क्या करेगा, रिपीट करता रहेगा। That's why cyclicity is 4। Now we will talk about the number 4। जैसे कि 4 है, 4 की पावर ले लो 1 2 3 इस तरह से। This will be 4, this will be 16 and this will be 64, right. You will get the last term as 4, the last term as 6, the last term as 4। अब देखिए 4 6 4 6 4 6 बार बार रिपीट करता रहेगा, यही दो, इसकी जो साइक्लिसिटी है that will be 2। इसकी साइक्लिसिटी क्या हो जाएगी, 2 <coughs> हो जाएगी। पावर साइकिल क्या हो जाएगा, the power cycle will be 4 6 4 6 4 6। वैसे ही 7 की साइक्लिसिटी यहाँ पे 4 होती है, पावर साइकिल 7 9 3 1, इस तरह से टर्म्स हैं। अब इसका क्या इंपॉर्टेंस है, हम क्यों बार बार इसके बारे में बात कर रहे हैं, लास्ट डिजिट हमको निकालनी है, इसके बारे में हम साइक्लिसिटी पावर साइकिल के बारे में बात क्यों कर रहे हैं, अभी समझ में आ जाएगा। <coughs> जैसे कि फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन है आपके पास 63 to the power 139, right, 63 to the power 139 है। इसको आपको सॉल्व करना है कि इसका लास्ट डिजिट क्या है। एक्चुअल में तो आप इसको कैलकुलेट कर ही नहीं पाओगे, बहुत ही ज़्यादा कैलकुलेशन हो जाएगा यहाँ पे 63 की पावर 139। अब क्या करें, जब भी इस तरह का सवाल आएगा तो आपको करना क्या है, ये आगे की जो जितने भी नंबर्स उसको हटा देना है। बस आपको यूनिट डिजिट यानी कि लास्ट डिजिट को ऐसी रहने दो, आगे के डिजिट को भूल जाओ। अब आपको याद रखना है बस 3 की पावर 139 है, ठीक है, बस 3 की पावर 130। अगर ऐसा होता 127 टू the power 199, तो 1 2 आप हटा दो, बस लास्ट का नंबर छोड़ दो, बस आपको पता होना चाहिए 3 की पावर क्या है 139। अब 3 की साइक्लिसिटी क्या है, what is the cyclicity of 3। अभी हमने बात करी थी, आपको साइक्लिसिटी पावर साइकिल पता होनी चाहिए। 3 की साइक्लिसिटी है 4, कितनी है 4। अब मैं 139 तक <coughs> 4 4 जंप करके जाऊंगा, क्योंकि 139 तक मैं कैसे जाऊंगा, 4 4 जंप करके जाऊंगा, 4 8 12 16 ऐसे, क्योंकि यही 4 नंबर बार बार क्या करेंगे, रिपीट करते रहेंगे। पहले आएगा 3 लास्ट डिजिट, फिर 9, फिर 7, फिर 1, फिर से 3 9 7 1, फिर से 3 9 7 1। ये 4 4 के सेट में क्या करता रहेगा, बार बार रिपीट करता रहेगा। That's why we will divide the power by इस साइक्लिसिटी। क्या करना है आपको, साइक्लिसिटी आपको पता लग जाएगी। अब उसकी पावर को उसकी साइक्लिसिटी से डिवाइड कर दो। अब देखो कितने पास तक आप पहुंच जाते हो, यानी कि 4 4 के सेट, ये जो 4 4 की जंप लगाई है आपने, यानी कि आपने कितनी जंप लगाई टोटल 34 जंप्स, आप 139 के पास तक पहुंच चुके हो। अभी भी आप 3 स्टेप दूर हो, क्योंकि रिमाइंडर कितना आ रहा है 3। अब वो 3 जो आपकी जंप है, 3 जो आपके स्टेप्स हैं, अब आपको उसको एक एक करके लेना पड़ेगा। 4 4 की जंप में आप उसको कंप्लीट नहीं कर पाओगे, क्योंकि 4 4 की जितनी जंप आपको लेनी थी वो आप ले चुके, तो आपको चाहिए एक एक करके स्टेप वाइज चलना। अब देखो, अब काम आएगा आपका पावर साइकिल, ठीक है।
What is the power cycle of 3? पहला पावर साइकिल 3 है, दूसरा पावर साइकिल आपका 9 है, then it will be 7 and it is 1। यही तो पावर साइकिल था। अगर रिमाइंडर 3 आता है तो थर्ड पावर साइकिल ही आपका लास्ट डिजिट बन जाएगा। This will be the last digit of 63 to the power 139, यानी कि option number 3 will be the right answer. अगर लास्ट डिजिट रिमाइंडर आपका 0 आता, अगर रिमाइंडर 0 आता है तब आपका लास्ट वाला जो है आपका power cycle that will be your last digit, वो आपका आंसर हो जाएगा। अगर रिमाइंडर आपका 2 आता है तो ये हो जाएगा, रिमाइंडर का 1 आता है तो ये हो जाएगा। तो रिमाइंडर आपके यही आ सकते हैं, या तो 0 या 1 या 2 या 3, ठीक है। <coughs> नाउ एक क्वेश्चन मैं कर लेता हूँ रैंडमली, <coughs> जैसे कि 128 to the power 175, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन है। तो शुरू के ये जो दो नंबर्स को हटाओ, अब आपको दिखना चाहिए 8 की पावर 175। अब देखो 8 की जो साइक्लिसिटी है, 8 की साइक्लिसिटी होती है 4, क्या आपको याद होना चाहिए 8 की साइक्लिसिटी क्या होती है, 4 होती है। तो इसकी पावर कितनी है, what is the power, power is 175। 175 को इसकी साइक्लिसिटी डिवाइड करो, you will get remainder 3। 3 remainder का मतलब क्या है, जो थर्ड पावर साइकिल है that will be your answer. What is the third power cycle, third power cycle is 2, तो 2 will be the answer. इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो लास्ट डिजिट हो जाएगा that will be 2। तो ऐसा ही क्वेश्चन एक आ चुका है, तो इस क्वेश्चन को जरा करिए। I <coughs> am giving you 2 minutes for this question, 2 minute का समय लें और इसको करें फटाफट से, टेक your time.
तो I hope आपने ये कर लिया हो क्वेश्चन। इसमें ऐसा कुछ इतना ज़्यादा नहीं है। क्या करना है, 2017 की पावर 2017 कह रहा है, 2017 टू the power 2017, यानी कि आपको बस देखना चाहिए भाई 7 की पावर 2017 लिखा है, बाकी आगे कितनी भी डिजिट्स हैं उससे कोई मतलब नहीं है। 7 की पावर 2017 है। 7 का जो साइक्लिसिटी है that is 4। Cyclicity आपको याद करनी पड़ेगी। देखो 2, 3, 7 और 8, इन चारों की साइक्लिसिटी 4 होती है, 4 होती है, ठीक है। बाकी जितनी टर्म्स हैं, जैसे कि देखो आप देख लो एक बार, याद करने का भी एक तरीका है। जैसे मैंने कहा <laughs> 2 और 3, 7 और 8, इसकी साइक्लिसिटी कितनी है दोनों की, चारों की 4 4 है। बाकी 9 और 4, 9 और 4 की जो साइक्लिसिटी है वो 2 2 है। बाकी सब नंबर्स की साइक्लिसिटी 1 है। तो साइक्लिसिटी 1 हो सकती है, 2 हो सकती है या 4 हो सकती है बस। तो 7 है तो साइक्लिसिटी 4 है, तो यानी कि 2017 को 4 से डिवाइड करो, you will get 1 as remainder. 1 remainder आ गया, यानी कि <coughs> 1 रिमाइंडर का मतलब 7 की जो फर्स्ट पावर साइकिल है, 7 का फर्स्ट पावर साइकिल मतलब 7 की पावर 1, 7 की पावर 1 क्या होगा 7, तो this will be the power cycle. तो पावर साइकिल निकालने का भी एक तरीका है, कैसे निकालोगे, जैसे कि 1 रिमाइंडर आ रहा है तो 7 का पहला पावर साइकिल यानी कि 7 की पावर 1 कर दो, रिमाइंडर 2 आ रहा है तो यानी कि 7 की पावर 2 कर दो, यानी कि 49, उसका लास्ट डेट क्या है 9, that will be the answer. लेकिन यहाँ पे 7 आ रहा है यानी कि option number 3 will be the answer. Comment section में मुझे बताना, दो क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है, I am giving you 2 questions. सबसे पहला <coughs> सवाल है 24 की पावर 145, फर्स्ट क्वेश्चन, इसका लास्ट डिजिट क्या होगा, tell me in the comment section. And question number 2 is 128 to the power 999, so what will be the last digit of this. तो इन दो क्वेश्चन का मुझे आंसर करना और हम आगे चलते हैं। चलिए अब हम चलते हैं कुछ <laughs> मिसलेनियस क्वेश्चंस पे, ठीक है। कुछ मिसलेनियस हमारे पास सवाल हैं तो इनको जरा देखिए। तो इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको समय दे दे रहा हूँ कुछ, तो टाइम लीजिए अपना और इस क्वेश्चन को जरा सॉल्व करके बताइए। चलिए 2 मिनट का समय आपका स्टार्ट हो चुका है। So your time starts now. To try to solve this question and tell me in the comment section, और कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर करें। स्टार्ट।
तो I hope question आपने कर लिया होगा। चलिए क्या कह रहा है, कह रहा है when 100 balls were equally distributed among student in a class। ये क्वेश्चन आ चुका है, प्रीवियस ईयर का है। जब 100 बॉलों को बांटा गया इक्वली कुछ स्टूडेंट्स के अमंग, ठीक है, कुछ स्टूडेंट्स हैं उनको 100 बॉल्स को इक्वल बांटा गया सबके among, having strength between 10 to 60, यानी कि जो स्टूडेंट की जो संख्या है, स्टूडेंट की जो संख्या है 10 और 60 के बीच में है, यानी कि स्टूडेंट 10 से ज़्यादा है और 60 के <coughs> बीच में है। 7 बॉल्स रिमेन अनडिस्ट्रीब्यूटेड। 100 बॉलों को अगर मैंने कुछ स्टूडेंट में बांटा है इक्वली तो 7 बॉलें अनडिस्ट्रीब्यूटेड रह गई। तो एक काम करो, 100 में से इन 7 बॉलों को पहले बाहर निकाल दो, कितनी बची 93, यानी कि 93 बॉल्स को इक्वली बांट दिया गया होगा, that's why 7 ball रह गई हैं। उन 7 बॉलों को निकाल दिया तो कितनी बॉलें बची 93। अब इस 93 बॉलों को बांटा गया बराबर बराबर। अब कितने स्टूडेंट्स हैं हमको अभी नहीं पता, लेकिन ये पता है 10 और 60 के कहीं बीच में ही है। तो पहले काम करते हैं, 93 के फैक्टर्स कर लो, 3 से कैंसिल करूंगा तो this will be 3 and 1, यानी कि 93 के फैक्टर्स क्या आ गए 3 और 31। अब कह रहे हैं जो स्ट्रेंथ है जो स्टूडेंट्स की 10 और 60 के बीच में है, तो बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है जो स्टूडेंट्स की जो संख्या होगी, यानी कि जो स्टूडेंट्स की जो स्ट्रेंथ होगी वो कितनी होगी? 31 होगी। 31 स्टूडेंट्स होंगे और सभी स्टूडेंट को 3-3 बॉलें बांटी गई होंगी, तभी 93 बॉल डिस्ट्रीब्यूट हो गई होंगी। ऐसा तो नहीं होगा कि 3 स्टूडेंट्स होंगे सबको 31 बॉलें बांटी गई होंगी, क्योंकि स्टूडेंट की जो संख्या है वो 10 और 60 के बीच में है, तभी मैंने कहा 31 स्टूडेंट्स हो जाएंगे, right. There will be 31 students and 3 balls are distributed to each students. Now the number of balls that would remain if there were 125 ball. अब कह रहा है 100 के बदले अगर 125 बॉल्स को डिस्ट्रीब्यूट करनी है, 125 बॉल को डिस्ट्रीब्यूट करनी है इन 31 स्टूडेंट के अमंग, तो कितनी बॉल अनडिस्ट्रीब्यूटेड रह जाएंगी, यानी कि कितनी बॉल रह जाएंगी रिमेनिंग। अब देखो 125 बॉलों को 31 स्टूडेंट्स के अमंग अगर बांटा जाए then <coughs> एक बॉल यहाँ पे बच जाएगी, ठीक है, रिमेनिंग एक बॉल यहाँ पे बच जाएगी, यानी कि 4-4 बॉलें हर एक स्टूडेंट को मिल जाएगी, एक बॉल बच जाएगी। वही हमसे कह रहा है कि बताइए रिमेनिंग बॉल कितनी होंगी, that will be option number 2 यानी कि 1। कैसा क्वेश्चन था बताइए, बात क्लियर है, समझ में आ गई? ठीक है, तो भाई ये था सवाल। क्वेश्चन में थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड की ज़रूरत है, कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है, ठीक है। तो मैथ्स के क्वेश्चन में कोई रटना नहीं होता है, तो रटने से कुछ नहीं होता सवाल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आखिरी क्वेश्चन आज के सेशन का क्या कह रहा है, तो टेक your time, और इसमें भी थोड़ा सा आपको सोचना है, ज़्यादा कुछ कैलकुलेशन नहीं है, बस थोड़ा सा सोचना है कि क्या हो सकता है। वही चीज़ें जो आपको ऑलरेडी पता है उन्हीं चीज़ से क्वेश्चन बनेगा, तो थोड़ा सा सोचिए और थोड़ा सा दिमाग लगाइए। ऐसे ही सवाल क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम में बनते हैं जहाँ पे आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, मेंटल एबिलिटी की बात हो।
आया सवाल समझ में क्या कहना चाह रहा है? देखो पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है how many integers in the set 1 2 3 up to 100, यानी कि इन इंटीजर्स के सेट में कह रहा है have exactly 3 divisors, यानी कि इसमें 3 डिवाइजर्स होंगे। ऐसे कितने इंटीजर्स हैं? How many integers in the set of 1 2 3 up to 100 have exactly 3 divisor. 3 divisor का मतलब क्या है? यानी कि ऐसे तीन, यानी कि वो जो नंबर है वो पर्टिकुलर नंबर तीन दूसरे नंबरों से कट जाना चाहिए। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे कि मैं बात करूं भाई 9 है, ठीक है, 9 के तीन डिवाइजर्स हैं, कौन कौन? 1 है, 1 से कट जाएगा 9, 3 से कट जाएगा और एक खुद से भी कट जाएगा, यानी कि 9 से भी कट जाएगा। तो यानी कि <coughs> अगर मैं बात करता हूँ प्राइम नंबर की, अब कह रहे हैं 1 से लेकर 100 तक कितने ऐसे नंबर जो कि जिनके एग्जैक्टली 3 डिवाइजर्स हैं। अगर मैं प्राइम नंबर की बात करता हूँ तो आपको पता है कि प्राइम नंबर क्या होते हैं, वो नंबर जो कि खुद से कट जाते हैं और 1 से कट जाते हैं, यानी कि उसके कितने डिवाइजर्स हैं, 2 divisors are there in a prime number. तो प्राइम नंबर कौन सा होता है भाई? 2 एक प्राइम नंबर है, 3 है, 5 है, 7 है, 11 है। ये सारे के सारे क्या हैं? कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर्स हैं। ठीक है, एक के बाद एक प्राइम नंबर्स हैं। अभी प्राइम नंबर्स के जो डिवाइजर्स हैं वो कितने हैं? 2 हैं। <clears throat> अगर इनके 2 डिवाइजर्स हैं तो अगर मैं इनका स्क्वायर कर दूं, अगर मैं प्राइम नंबर का स्क्वायर कर दूं तो इसका जो एक डिवाइजर है बढ़ जाएगा। जैसे कि मैंने इसकी बात करी थी 3, 3 एक प्राइम नंबर है, 3 के 2 डिवाइजर्स हैं, ये तो एक तो 1 से डिवाइड हो जाता है, एक खुद से डिवाइड हो जाता है, यानी कि इटसेल्फ। इसका एक डिवाइजर मुझे बढ़ाना है, इसके लिए मैं क्या करूंगा, 3 का स्क्वायर कर दूंगा, यानी कि 9। तो 9 एक ऐसा नंबर है जिसके 3 डिवाइजर्स है, 1, 3 एंड 9। तो यानी कि प्राइम नंबर का स्क्वायर करते ही एक डिवाइजर बढ़ जाता है। तो this is the concept. तो 2 का स्क्वायर कर दूंगा तो 4, 3 का स्क्वायर कर दूंगा तो 9, 5 का स्क्वायर 25, 7 का स्क्वायर 49 एंड 11 का स्क्वायर करूंगा तो 121। लेकिन मुझको नंबर चाहिए 1 और 100 तक के, 121 तो इससे बाहर चला गया, तो यानी कि ये नंबर मैं यहाँ पे नहीं इंक्लूड करूंगा। So we will only have 4, 9, 25 and 49। तो there will be only 4 such number which have exactly 3 divisors between 1 and 100। ठीक है, तो यानी कि 4 का <laughs> डिवाइजर कौन हो जाएंगे, 3, एक हो जाएगा 1, एक हो जाएगा 2, एक हो जाएगा 4, और 9 के तो मैंने बताई थे, और 25 के 1 हो जाएगा, 5 हो जाएगा और 25 खुद हो जाएगा, 49 के एक 49 हो जाएगा, एक 7 हो जाएगा और एक 1 हो जाएगा। तो these are the 4 numbers which have exactly 3 divisor। तो कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। तो आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है, उसी से कुछ मॉडिफाइड वर्जन उसका ही कुछ मिलता जुलता वर्जन पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है। तो बस प्रैक्टिस करते रहिए, खासकर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। तो बस ये था हमारा नंबर सिस्टम, जिसमें से एक सवाल ऐसा ज़रूर आएगा एक्सपोनेंशियल टर्म में, लास्ट टर्म में, या इस तरह का मिसलेनियस सवाल, ठीक है। तो I hope ये सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो यहाँ पे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि भाई समझ में आ रहा है, इसको और कंटिन्यू रखें अप टू एग्जाम्स। और साथ ही साथ ये जो क्वेश्चंस मैंने आपसे दो पूछे हैं, इनका आंसर ज़रूर कमेंट सेक्शन में करना, जिससे मुझे ये पता लगेगा कि आप लोग अटेंटिव होके ये सेशंस को एंजॉय कर रहे हो और कुछ सीखने को मिल रहा है, ठीक है। तो till then thank you so much and all the very best for your exam and preparation. हर एक दिन जब तक एग्जाम नहीं हो रहा है तब तक क्रूशियल है, क्योंकि बहुत ही कम समय बचा है। तो जितना भी आपने पूरे साल पढ़ा है उसको पूरी तरह से झोंक दीजिए यहाँ पे, ठीक है। चलिए, thank you so much and happy learning.